साथियों, भाषा शिक्षण के कौशलों में ये अंतिम कौशल है, जो कि लेखन कौशल। इसका उद्देश्य क्या है? तो लिखिताभिव्यक्ति मतलब जो भी हमारे विचार हैं उनको लिखित अभिव्यक्त करना ही लेखन कौशल का उद्देश्य है। और आपको ये पंक्तियाँ याद करना है, जैसे कि श्रवण कौशल का उद्देश्य क्या है, श्रुत्वा अर्थग्रहणम। इसी प्रकार से दूसरा भी मैंने बताया था, उसको भी करना है, जैसे कि श्रवण कौशल, पठन कौशल का क्या है तो वो भी आपको करना है, श्रवण कौशल का वो भी आपको करना है। जैसे भाषण कौशल है तो उसका भी है मौखिक अभिव्यक्ति, ये भी आपको याद कर लेना है। इस प्रकार से जैसे लेखन कौशल है तो इसका भी एक है लिखिताभिव्यक्ति, मतलब लिख करके अपने भागों भावों को अभिव्यक्त करना लेखन कौशल है। तो अब यहाँ पर अपन को प्राथमिक लेवल पर यह सीखना है कि बच्चे किस प्रकार से लेखन करके और अपनी बात को अभिव्यक्त कर सकते हैं, कैसे लेखन करेंगे वो, उनका लेखन कैसे सही रहेगा, इस पर शिक्षक को ध्यान देना है। तो ये बातें भी यहाँ पर पूछी जाएंगी। चलिए शुरू करते हैं। भाषा को लिपिबद्ध करना ही लेखन है। लिपिबद्ध करना मतलब किसी भी लिपि में लिखना, जैसे कि देवनागरी है, इंग्लिश में कई लिपियां हैं, संस्कृत में भी कई लिपियां हैं। तो इस प्रकार से जैसे कि संस्कृत को देवनागरी लिपि में ही लिखा जाता है, हिंदी को लिखा जाता है, तो इस प्रकार से कई लिपियां हैं। तो भाषा को लिपिबद्ध करना ही लेखन है, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि कोई भी भाषा हो, उस भाषा को स्थायित्व पना देना हो, मतलब कि वह स्थायी रहे, तो उसके लिए हमें लिपिबद्ध करना होगा। आप लोगों ने देखा होगा कि जो पहले के आचार्य थे उन्हें बहुत सारे ग्रंथ मौखिक याद थे, लेकिन जब उन्होंने नहीं लिखे तो उनका लोप हो गया। तो इसी प्रकार से यहाँ पर भी है कि कोई भी भाषा है, यदि उस भाषा को लिपिबद्ध नहीं किया जाता है, केवल वो बोलचाल की भाषा है, तो उसके जो शब्द हैं वो धीरे धीरे लोप होने लगते हैं। इसलिए भाषा के स्वरूप को स्थायित्व प्रदान किया जाता है। और यहाँ वर्तनी का महत्व दिया जाता है। वर्तनी मतलब लेखन, क्योंकि लिखना है तो वहाँ पर वर्तनी, अक्षर वगैरह हैं, इनका पूरा ध्यान दिया जाता है। इसका उद्देश्य क्या है? तो जो लेखन कौशल है, लेखन कौशल का उद्देश्य है अक्षर, शब्द और वाक्य के स्वरूप का ज्ञान हो, भावों को लिपिबद्ध करके स्थायित्व प्रदान हो। मतलब जो भी हमारे अंदर के भाव हैं, विचार हैं, उनको इनसे स्थायित्व पना मिलता है। जो भी आप सोचते हैं अपने मन में, उसको लिख सकते हैं, तो लिखने के बाद में वो आपके भाव या विचार स्थायी हो जाएंगे। और वैसे में तो आपने केवल सोचा और वो भाव आपके मन से निकल गए, तो फिर दोबारा उन भावों का कोई महत्व नहीं। और पढ़े हुए विषय को लिखित रूप में अभिव्यक्त करना, आपने विषय पढ़ तो लिया है, लेकिन उसे आप लिखित रूप में अभिव्यक्त कर सकते हैं, लिख कर भी अभिव्यक्त कर सकते हैं, वो है लेखन।
लेखन कौशल में किस प्रकार से वृद्धि हो, किस प्रकार से और अच्छा लिख सकें, इसके लिए कुछ विधियाँ भी बताई गई हैं, जिनमें से एक विधि है दृष्ट लेखन विधि, जिसे जैकाटॉट पद्धति भी कहते हैं। यहाँ पर पद्धति आप लोग जोड़ लें इसके साथ, पद्धति, जैकाटॉट पद्धति भी इसे बोला करते हैं। तो जैकाटॉट पद्धति में क्या होता है कि अध्यापक के द्वारा लिखे गए शब्दों का अनुकरण करके छात्र लिखता है। जो भी अध्यापक लिखता है बोर्ड पर वो ही छात्र लिखता है, या फिर पुस्तक में देखकर छात्र अभ्यास करता है। ये मान के चलें कि सुलेख जो किताबों में लिखकर अपन बोल देते हैं ना कि इसका सुलेख लिख के ले आना, या तो अध्यापक ही बोर्ड पर लिखता है और बच्चों से बोलता है कि आप लिखिए, मतलब अध्यापक द्वारा लिखे गए शब्दों का अनुकरण करता है छात्र। और ये भी कर सकता है कि आप उससे बोल सकते हैं तो वो पुस्तक में देखकर भी लिख लेता है। तो ये क्या है, दृष्ट लेखन। दृष्ट शब्द से ही आप लोग समझ सकते हैं, दृष्ट मतलब होता है देखना, तो देखकर लिखना विधि भी इसे अपन मन में समझ सकते हैं, दृष्ट लेखन विधि। चूँकि परीक्षा में ऐसी पूछी जाती है तो थोड़ा सा दिमाग नहीं चलता, क्योंकि जिसने पहली बार सुना होगा जैकाटॉट पद्धति ये क्या है, तो थोड़ा सा लगने लगता है। इसमें अशुद्धियाँ कम होती हैं क्योंकि देख कर लिखना है, और विराम चिन्ह आदि का ज्ञान भी हो जाता है कि कहाँ पर रुकना है। और यह विधि प्राथमिक स्तर के लिए है, जिससे बालकों का सुलेख अच्छा होता है और उन्हें लिखने में रुचि उत्पन्न होती है। ये भी आपको ध्यान रखना है, जो जैकाटॉट पद्धति है, दृष्ट लेखन विधि है, ये प्राथमिक स्तर के लिए उपयोगी है। आगे चलते हैं, अगली विधि है श्रुत लेखन विधि। तो श्रुत लेखन विधि में क्या होता है, एक तो जो श्रुत लेखन विधि है, इस विधि को उक्त लेखन विधि भी कहते हैं। क्या कहा, श्रुत लेखन विधि को उक्त लेखन विधि भी कहते हैं। इसमें क्या होता है, अध्यापक के पदों या वाक्यों को सुनकर लिखना। मतलब इसके पहले वाली विधि में क्या था, जो अध्यापक था वो बोर्ड पर लिखता था या फिर बच्चे जो थे वो पुस्तक में से लिखते थे, लेकिन यहाँ क्या है, अध्यापक के पदों या वाक्यों को सुनकर लिखता है। जो भी अध्यापक बोल रहा है उसको सुनकर लिखता है, कोई भी वाक्य हो या पद हो। इसके अलावा अध्यापक मध्यम गति से वाचन करे जिससे वो और अच्छा लिखें, अच्छा सुलेख हो। वाक्य या पद पाठ्य पुस्तक से ही हों। आगे क्या कहा, विराम चिन्हों को ना बोलें ताकि छात्र उन्हें समझने का प्रयास करें। मतलब जो भी अध्यापक सुलेख बोलते हैं तो वो पाठ्य पुस्तक से ही हो, लेकिन वहाँ पर विराम चिन्ह का ना बोलें कि यहाँ पर फुल स्टॉप लगाना है, यहाँ पर अर्ध विराम लगाएँ या फिर पूर्ण विराम लगाएँ, ये ना बोलें। छात्रों को खुद समझने की कोशिश कराएँ कि वो प्रयत्न स्वयं करें कि कहाँ पर रुकना है, कहाँ पर नहीं रुकना है, जिससे भी लेखन में वृद्धि होगी। और यह जो विधि है ये उच्च प्राथमिक और माध्यमिक स्तर के लिए है। यहाँ पर ये भी आपको बात याद रखनी है कि ये आ जाए यदि पेपर में कि उक्त लेखन विधि किस स्तर के लिए उपयोगी है, तो श्रुत लेखन या उक्त लेखन विधि। यहाँ श्रुत शब्द जो है सही अपन को समझ जाना है। श्रुत मतलब होता है सुनना, तो जो सुनने की विधि है वो मतलब अध्यापक बोल रहा है और छात्र सुन रहे हैं, सीधा सीधा कह दिया। तो यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी कि यहाँ पर सुलेख चल रहा है। और एक चीज़ और ध्यान रखना है, ये जो विधि है ये उच्च प्राथमिक और माध्यमिक स्तर के लिए है। फिर से सुन लें, उच्च प्राथमिक और माध्यमिक स्तर के लिए श्रेष्ठ विधि है। तो दो विधियों का हो गया, एक तो प्राथमिक स्तर के लिए थी, ये उससे थोड़े ऊपर के लिए है। कौन सी है? श्रुत लेखन विधि। आगे चलते हैं, अक्षर स्वरूपानुकरण पद्धति। कौन सी है? अक्षर स्वरूपानुकरण पद्धति। इसमें क्या कहा? स्वरूप का अनुकरण करना है, अक्षर के स्वरूप का अनुकरण। ये भी पूर्व माध्यमिक व प्राथमिक कक्षाओं के लिए ही उपयोगी, इन्हीं कक्षाओं के लिए उपयोगी है जो कि मैंने पहले बताई, पूर्व प्राथमिक और प्राथमिक कक्षाएँ। और इसमें क्या होता है, वर्क बुक में छपे वर्णों की बिंदुमाला पर पंक्तियों के द्वारा जुड़ाव करके वर्णों का लेखन किया जाता है। मतलब आपने देख, देखा होगा वर्क बुक में कई अक्षर बने हुए होते हैं, कैसे बिंदुओं से छोटी छोटी सी बिंदियाँ रख देते हैं और बिंदुओं, बिंदियाँ जो कि बिंदियाँ हैं उन्हें मिलाना पड़ता है और उनको मिलाने से जो अक्षर बनता है फिर उस वर्ण को बच्चा पहचान लेता है और वो उसको लिख लेता है। तो इस प्रकार से वर्णों का लेखन करना, यह अक्षर स्वरूपानुकरण, अक्षर के स्वरूप का अनुकरण करना है। ये सर्वाधिक रुचिकर पद्धति मानी जाती है और बच्चे इसमें बहुत बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया करते हैं, क्योंकि पूर्व प्राथमिक और प्राथमिक स्तर की कक्षाओं के लिए है तो और भी छोटे छोटे से बच्चे हैं वहाँ पर, उनके लिए बहुत ज़्यादा उपयुक्त विधि है। और पूछा भी जा सकता है पेपर में कि इन विधियों में से पूर्व प्राथमिक स्तर पर जो बच्चों के लिए सर्वाधिक रुचिकर विधि है, रुचिकर पद्धति है, वो कौन सी है? तो आपको वहाँ पर लिखना पड़ेगा कि अक्षर स्वरूपानुकरण पद्धति है जो वो बहुत बढ़िया पद्धति है। और इसमें क्या किया जाता है आपको मैंने बता ही दिया है, आप लोग भी समझ गए होंगे। जैसे कि ये वहाँ पर बना हुआ है और इस प्रकार से ये अक्षर लिखा हुआ है, तो आप ये समझ गए होंगे कि ये क्या है। तो यहाँ पर ये सा लिखा हुआ है। अब बच्चा जो है वो ऐसे इन्हें मिलाता है, ऐसा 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 ऐसा, और यहाँ से ऐसा ऐसा मिला करके और कंप्लीट कर लेता है, तो ये श बन गया। यहाँ अपनी थोड़ी लाइनें डिस्टर्ब हैं, लेकिन यहाँ आप लोग समझ जाएं। तो ये जो अक्षर स्वरूपानुकरण पद्धति है इसमें ये होता है। आगे क्या है, लेखन कौशल के विकास के उपाय क्या हैं।
तो सबसे पहले तो अध्यापक के लिए बताया गया है कि अध्यापक जो है अधिकाधिक श्याम पट्ट का प्रयोग करे, ब्लैक बोर्ड पर ही कार्य करने का प्रयास करे। गृह कार्य के अतिरिक्त अन्य विषयों पर लिखने का अभ्यास छात्रों द्वारा कराया जाए और सभी जो भी विषय रहें वो पूरे के पूरे छात्र ही लिखें विषय। और क्या है, संस्कृत की पत्रिकाओं में हास्य कड़िकाएँ, कथाएँ, इसके अलावा और भी जो अनुभव हैं उनको लिखने के लिए भी छात्रों को प्रेरित किया जावे कि छात्र वो सब चीज़ें लिखें। इससे भी लेखन कौशल का विकास होता है, लेखन शैली का विकास होता है। छात्रों को संस्कृत भाषा में डायरी लिख लिखवाने का अभ्यास कराएँ। और भी इसके अलावा पत्र पत्रिकाएँ, छोटे छोटे से पत्र होते हैं ना, प्रार्थना पत्र है, वो भी संस्कृत में लिखाएँ, निबंध लिखने का अभ्यास करवाएँ। और क्या करें तो सबसे प्रमुख चीज़ जो है, छात्रों को मित्रों के बीच संस्कृत भाषा में ही पत्र व्यवहार हेतु प्रेरित किया जावे। तो इससे भी लेखन का विकास होगा, पत्र आदि लिखेंगे तो उनका अभ्यास और अच्छा होगा। तो आज के लिए इतना ही। यहाँ पर हमने लेखन कौशल के विकास के बारे में समझा, जो कि लेखन कौशल में प्रमुख विधियाँ भी मैंने बताई आपको। तो यहाँ पर ये तीन विधि आपको ध्यान रखना है जो कि इम्पोर्टेंट है और इन्हीं विधियों से पूछा जाता है। जैसे कि एक तो दृष्ट लेखन विधि है, दूसरी श्रुत लेखन विधि है और तीसरी आपको बता ही दिया है अभी अभी अक्षर स्वरूपानुकरण पद्धति है। तो इन पद्धतियों के बारे में भी आप इस पद्धति के बारे में भी ध्यान रखें कि इसमें अक्षर के स्वरूप का अनुकरण करके बताया जाता है। तो इतना आपको विषय समझ में आ ही गया होगा, बिल्कुल विषय इजी है, आपको लिख लेना है। क्योंकि कई मतलब कई आप लोगों में से ऐसे भी हैं लोग जिनके पास ये बुक्स नहीं हैं या फिर ये मैटर नहीं मिल पाता है, तो मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, कंप्लीट लिख के ही आपको बता रहा हूँ, क्योंकि कई लोगों ने बोला था कि आप बोलें ना, जो भी लिख सकें, जितना भी आपको विषय मिले वो लिखें, जिससे हम लोग भी वहाँ से लिख सकें और ये विषय हमारे पास पहुँच जाए। तो ये कंप्लीट विषय आप लोग नोट करते जाएँ, जिससे आपके नोट्स भी बनते जाएँ। ये भी नोट्स ही हैं, मैं भी बहुत शॉर्ट में आपको बता रहा हूँ। तो अगला जो वीडियो रहेगा उसमें हम व्याकरण शिक्षण पर जोर देंगे और व्याकरण शिक्षण की जो विधियाँ हैं उन पर भी हम धीरे-धीरे चर्चा करेंगे। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक आप लोग अपने इस चैनल से इसी प्रकार से जुड़े रहें और अपने मित्रों को ज़रूर शेयर करें, जिससे उनके पास भी ये वीडियो पहुंच जाए। और हाँ, एक चीज़ और है, आप लोग प्रतिदिन ये काम किया करें, जैसे कि गद्य है और पद्य है, उन, उनको आप हल करने की कोशिश किया करें। आप एक कोई बुक ले लें मार्केट से जिसमें गद्य और पद्य जो कि अनसीन पैसेज हैं संस्कृत वाले, वो आपको मिलते हों, तो आप वो हल करें। मतलब दिन में आपको एक दो एक दो करने ही हैं। और एक और अच्छी बात बोलूँ, यदि आप वो वाला कर लें तो और अच्छा है, जो वर्ग दो में पूछे गए थे ना, वो आप कर लें तो वो तो और बढ़िया है, उसमें भी गद्य पद्य पूछे गए थे। और एक बेनिफिट आपको ये भी रहेगा कि आप उससे आ, मतलब करेंगे ना तो फंसने के चांस ज़्यादा हैं, क्योंकि अभी लेटेस्ट पेपर हुए हैं तो उनका भी थोड़ा सा प्रभाव पड़ता है। तो वो पेपर भी आपको लगाना है और उसके गद्य पद्य पूरे लगाने की कोशिश करना है। इसके अलावा जो जो मिल जाए फिर आपको लगाते ही रहना है। और ये विषय जो हैं बहुत शॉर्ट में आपको बता रहा हूँ, यदि आपको और भी बुक्स मिलती हैं तो आप उनसे भी पढ़ें। मतलब यह है कि जितना अधिक पढ़ सकते हैं उतना अधिक पढ़ने की कोशिश करें। ये मैटर में जो मैंने जो दिया है कंप्लीट नहीं है, इससे अधिक बहुत सारा मैटर है। आप जितना पढ़ेंगे उतना कम है, इसलिए केवल मैंने अभी तो आपको बताया है, आपको और आगे पढ़ने की कोशिश करना है। बहुत बहुत धन्यवाद।